नमस्कार, News18 India देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ शिवानी पांडे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज उत्तर प्रदेश के जेवर में बन रहे नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की आधारशिला रखेंगे। जेवर में कार्यक्रम के दौरान पीएम मोदी और सीएम योगी आदित्यनाथ के अलावा राज्यपाल आनंदीबेन पटेल समेत राज्य सरकार के कई मंत्री और दिग्गज नेता भी शिरकत करेंगे। जेवर में बनने वाला ये एयरपोर्ट दुनिया का चौथा सबसे बड़ा और आधुनिक एयरपोर्ट होगा। अक्टूबर 2024 में यहाँ से उड़ान शुरू करने का लक्ष्य रखा गया है। फिलहाल एयरपोर्ट की चार दीवारी का काम युद्ध स्तर पर चल रहा है। एयरपोर्ट के निर्माण के लिए 1334 हेक्टेयर जमीन का अधिग्रहण किया गया है। जेवर एयरपोर्ट की तस्वीर आप देख रहे हैं, जहाँ पर देखिए युद्ध स्तर पर तैयारियाँ चल रही हैं और साल 2040 या 50 तक इसको पूरी तरीके से बनकर तैयार किया जाएगा। हालाँकि युद्ध स्तर पर तैयारियाँ हैं और पहले फेज की तैयारी 2024 तक होने की बात कही जा रही है। ये कहा जा रहा है कि 2024 से यहाँ से कुछ उड़ानें भरनी शुरू हो जाएँगी। और इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट कर इसके बारे में जानकारी दी। उन्होंने ट्वीट किया कि 25 नवंबर भारत और उत्तर प्रदेश के बुनियादी ढांचे के निर्माण में एक प्रमुख दिन है। दोपहर एक बजे नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का शिलान्यास किया जाएगा। इस परियोजना से वाणिज्य, कनेक्टिविटी और पर्यटन को बहुत बढ़ावा मिलेगा। और जेवर में बन रहे नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की आधारशिला रखने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करीब 12 बजे कार्यक्रम स्थल पर पहुँचेंगे। पीएम मोदी सुबह करीब ग्यारह बजकर बीस मिनट पर हेलीकॉप्टर के जरिए दिल्ली से जेवर के लिए रवाना होंगे। करीब आधे घंटे बाद पीएम जेवर हेलीपैड पर पहुँचेंगे। इसके बाद वो कार्यक्रम स्थल पर जाएँगे, जहाँ प्रधानमंत्री एयरपोर्ट की आधारशिला रखेंगे। इसके बाद वो जनसभा को संबोधित करेंगे। दोपहर करीब एक बजकर पंद्रह मिनट पर प्रधानमंत्री दिल्ली के लिए रवाना हो जाएँगे। और नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा कि जेवर एयरपोर्ट सिर्फ यूपी ही नहीं बल्कि पूरे भारत के लिए एक ड्रीम प्रोजेक्ट होगा। ये बार एक बार जब ये एयरपोर्ट बनकर तैयार हो जाएगा, शुरू हो जाएगा, तो लोगों को इससे रोजगार के मौके मिलेंगे और आर्थिक गतिविधियाँ भी तेजी से बढ़ेंगी।
केवल उत्तर प्रदेश के भविष्य को प्रभावित नहीं करेगा, लेकिन पूरे देश के भविष्य को प्रभावित करेगा। यह एक बड़ी महत्वाकांक्षी योजना है, जहाँ करीब करीब चौंतीस हजार करोड़ रुपए का निवेश जेवर में एक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के रूप में किया जा रहा है। और यह हवाई अड्डा मैं आपके द्वारा दर्शकों को भी सूचित करूँ, ये भारत का सबसे बड़ा नहीं लेकिन एशिया का सबसे बड़ा हवाई अड्डा बनने जा रहा है।
और जेवर में प्रधानमंत्री के कार्यक्रम को लेकर तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। इस कार्यक्रम के लिए करीब 5000 पुलिस वालों को तैनात किया गया है।
हमारा एक्सपेक्टेशन है, आंकलन है कि डेढ़ से दो लाख लोग यहाँ पर आ सकते हैं। तो उन सब उसकी तैयारी के लिए प्रदेश की सब समस्त एजेंसीज, राष्ट्रीय एजेंसीज और अनेक प्रकार के हमारे जो पुलिस बल हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, स्पेशलाइज्ड टीम्स हैं, वो सभी को यहाँ पर लगाया गया है और एक बहुत ही मजबूत व्यवस्था यहाँ पे प्रदान की जा रही है। हमारा विशेष बल होगा कि ट्रैफिक जो है बहुत सुगमता से चले, जिससे कि जो यहाँ इस कार्यक्रम में प्रतिभाग करने लोग आ रहे हैं उनको कोई बहुत कठिनाई का अनुभव ना होना पड़े।
गुजरात के सूरत से चौंकाने वाली तस्वीरें सामने आई। वहाँ निक ओडेदरा नाम का एक लड़का सांप को हाथ में पकड़कर अपने दोस्त को डराने लगा। निक के खिलाफ कुछ दिन पहले पुलिस ने हाथापाई के एक मामले में कार्रवाई भी की थी, लेकिन उसने कोई सबक नहीं लिया और इस बार तो उसने हद पार कर दी। और खुद को निडर और जांबाज दिखाने के लिए सांप को पकड़कर सड़क पर निकल आया और उसे दिखाते हुए अपना वीडियो भी बनवा लिया। लेकिन इससे भी उसका मन नहीं भरा तो वो सांप से अपने एक दोस्त को डराने लगा। इसमें उसका साथ उसके तीन और दोस्त भी दे रहे थे। सांप को अपने इतने करीब देखकर लड़का इस कदर डर गया कि उसकी चीखें निकलने लगी। डर से लड़का दूर भागने लगा तो उसके दोस्त उसे सांप की तरफ़ धकेलने लगे। एक वक्त तो ऐसा आया जब सांप लड़के के बेहद करीब पहुँच गया। हालाँकि कुछ देर बाद सभी वहाँ से भाग निकले। गनीमत यह रही कि इस खतरनाक खेल में सांप ने किसी पर हमला नहीं किया।
और त्रिपुरा में 14 नगर निकायों के लिए वोटिंग हो रही है। 2022 सीटों के लिए सात प्रत्याशी मैदान में हैं। 2222 सीटों के लिए तीन तरफा लड़ाई होने की उम्मीद है। चुनाव से पहले हुई हाई वोल्टेज ड्रामा को देखते हुए टीएमसी ने अपने शीर्ष नेताओं को त्रिपुरा भेजा है। बीजेपी ने भी चुनाव में जीत हासिल करने के लिए पूरी ताकत झोंक दी है। टीएमसी की कोशिश अगरतला और पूर्वोत्तर राज्य में अपनी पकड़ मजबूत करने की है, जिससे 2023 में त्रिपुरा के राज्य चुनाव में बीजेपी को पछाड़ने और राष्ट्रीय स्तर पर बीजेपी के खिलाफ एक मजबूत विपक्ष के रूप में उभरने की कोशिश है। टीएमसी की तरफ से चुनाव टालने की मांग के बावजूद 23 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट ने त्रिपुरा में निकाय चुनाव को हरी झंडी दे दी थी। हालाँकि कोर्ट ने राज्य सरकार को कानून व्यवस्था बनाने और निष्पक्ष चुनाव कराने का आदेश दिया है। कानून व्यवस्था और प्रचार करने का अवसर न दिए जाने के कारण टीएमसी ने चुनाव टालने की मांग की थी। 28 नवंबर को वोटों की गिनती होगी।
राजनीतिक घटनाओं को लेकर के चर्चा का केंद्र बने त्रिपुरा के उप मुख्यमंत्री जिष्णु देव बर्मन जी हमारे साथ हैं, हम इनसे बात करेंगे। दादा, सबसे पहला सवाल लाजमी है, हिंसा पर होगा। आरोप लग रहे हैं कि राज्य में हिंसा हो रही है पिछले चार महीने से। टीएमसी बार बार आरोप लगा रही है कि उनके जो कैंडिडेट हैं, नेता हैं, उन पर हमला किया जा रहा है।
देखिए, आप तो हैं इधर कुछ दिन से, हिंसा हो रही है कि इतना जितना प्रचार हो रहे, ये प्रचार नहीं अपप्रचार है। और इलेक्शन टाइम में हिंसा छोटा मोटा घटना करती है, वेस्ट बंगाल के जैसा नहीं है। और जो लोग हिंसा हो रहा है बोल रहे हैं, वो लोग अपना स्टेट को देखें क्या किया उन्होंने निर्वाचन के समय और निर्वाचन के बाद क्या किया। इधर कोई हिंसा विंसा हो, हो नहीं रहे। ये लोग अब मुश्किल है लोग के लिए, क्योंकि कोई जनता उनके पास आती नहीं। नहीं आने के बाद क्या बोलते हैं, इंटिमिडेशन, हमको डरवा रहा है बीजेपी, ये कर रहा है वो कर रहा है, just to cover their weakness. अपना जो वीकनेस है वो कवर करने के लिए सब बोल रहे हैं and to get some grab headlines, इधर उधर भाग रहे हैं। मैं तो सुना था, मुझे पूछा भी था जर्नलिस्ट ने कुछ महीने पहले, खेला होबे खेला होबे। अब तो मैं देख रहा हूँ मैदान छोड़ के लोग दिल्ली बैठा रहता है, धरना मार रहा है, क्या कर रहा है नहीं कर रहा है, blowing things out of proportion. जो नहीं हो रहा है इससे ज़्यादा एक सौ गुना ज़्यादा बोल रहे हैं, इससे कोई हिंसा ऐसा कुछ नहीं हो रहा है।
और टीएमसी का दावा है कि अगर निष्पक्ष चुनाव हुए तो बीजेपी को एक भी सीट नहीं मिलेगी। आज होने वाली वोटिंग के बारे में टीएमसी का और क्या कहना है, सुनिए जरा।
त्रिपुरा में अपनी जमीन तलाशने की कोशिश कर रही तृणमूल कांग्रेस का पताका जिन्होंने बुलंद किया है, सुबल भौमिक हमारे साथ हैं इस समय। दादा, चुनाव क्या ठीक से हो पाएँगे, क्या अंदेशा है आपको?
इतना साल मैं politics में हूँ, last forty years from my student life, लेकिन इस तरीका का इलेक्शन मेरा लाइफ में पहले टाइम देखा है मुझे। ये एक गवर्नमेंट है, कैसे क्या कर रहा है। इलेक्शन चुनाव में हमारा 51 कैंडिडेट अगरतला एएमसी में, इसमें 32 कैंडिडेट को फिजिकली असल्ट हुआ। इसमें ग्यारह कैंडिडेट, 11 महिला है। इस तरीका का इलेक्शन मैंने कभी नहीं देखा। एकदम unruly government, unruly chief minister. यहाँ पे MLA, minister, chief minister open इसको मदद दे रहा है, तोड़फोड़ करो, अटैक करो, ये सब। तो ये सब हम हमारा त्रिपुरा में politics में ही नहीं था इतना साल politics में। लेकिन जो भी कर रहे लोग तृणमूल का साथ है, तृणमूल का साथ जोड़ गया लोग।
सीपीएम लगातार आरोप लगा रही है कि उनकी पार्टी के नेताओं को धमकाया जा रहा है। साथ ही सीपीएम ने राज्य में निष्पक्ष चुनाव की उम्मीद भी जताई है।
Our state government and the ruling party of this country, BJP, should be ashamed for that. I think Supreme Court also that while they have accepted this writ, I think they have also very much shocked. How come in a local body election this kind of the unprecedented lawlessness thing can happen?
Tripura में निकाय चुनाव से जुड़ी हिंसा को लेकर सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई है। टीएमसी का आरोप है कि बीजेपी कार्यकर्ताओं ने उनके कार्यकर्ताओं के खिलाफ हिंसा की है। टीएमसी का यह भी आरोप है कि इस दौरान पुलिस ने दंगाइयों की मदद की। इस बीच सुप्रीम कोर्ट ने राज्य सरकार से इस बात का ब्यौरा मांगा है कि दंगाइयों के खिलाफ क्या कार्रवाई हुई है और राज्य सरकार को निर्देश दिया था कि राज्य में निष्पक्ष चुनाव कराए जाए।
कर्नाटक में एंटी करप्शन ब्यूरो के सैकड़ों कर्मचारियों और अधिकारियों ने एक साथ करीब 60 जगहों पर छापेमारी की। इस छापेमारी में कुछ अफसरों की अकूत दौलत के हैरान करने वाले वीडियो सामने आए। सबसे दिलचस्प वीडियो तो पीडब्ल्यूडी विभाग के एक जूनियर इंजीनियर के घर का मिला, जहाँ एक पाइप से भ्रष्टाचार की नदी बह रही थी और एसीबी के अफसर नीचे बाल्टी लगाकर कैश भर रहे थे। पाइप बिल्कुल वैसा ही जैसे आम घरों में पानी निकालने के लिए लगाया जाता है, लेकिन यह पाइप पानी के लिए नहीं बल्कि कैश छुपाने के लिए लगाया गया था। अफसरों ने कुछ लोगों को आरी के साथ पाइप काटने के काम पर लगाया। पाइप का एक टुकड़ा कटकर अलग हुआ, तब पता चला कि पानी की तो एक बूंद भी नहीं मिली, लेकिन भ्रष्टाचार की पूरी नदी इस पाइप से बह रही थी। एसीबी की टीम भी डंडा मार मार कर पाइप में फंसी नोटों की हर गड्डी को निकालने में लगी रही। अफसर का घर बाहर से देखने में किसी आम सरकारी घर जैसा ही दिख रहा था, लेकिन घर के अंदर जब जाँच हुई तो एसीबी को खजाना हाथ लग गया। घर में बना पाइप नोटों की गड्डियों का अकेला ठिकाना नहीं था।
Cash that 13 lakhs. Total overall 54 lakhs cash we found.
एक ड्रेनेज पाइप में नोटों की गड्डियाँ निकलती देखकर हर कोई हैरान रह गया। कुछ ही घंटों में एसीबी के छापे का यह वीडियो इंटरनेट पर भी वायरल हो गया, लेकिन एसीबी ने केवल एक अफसर के घर छापा नहीं मारा, बल्कि एक साथ अलग अलग महकमों के पंद्रह अफसरों की जाँच की। चार शहरों के साठ ठिकानों पर छापे मारे गए। छापेमारी में केवल कैश ही नहीं मिला, बल्कि सोने के बेशुमार बिस्किट बरामद हुए। सोने के भारी भरकम जेवर, सोने के सिक्के और उनके साथ मेज पर रखा नोटों की गड्डियों का ढेर। घंटों तक संपत्ति की असली कीमत पता लगाने पर मशक्कत की गई।
और मेघालय में कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। मेघालय के पूर्व मुख्यमंत्री मुकुल संगमा ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी में शामिल हो गए हैं। मुकुल संगमा समेत कांग्रेस के 12 विधायक टीएमसी में शामिल हो गए हैं। ये कांग्रेस के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। मेघालय में कांग्रेस के कुल 18 विधायक थे, इसमें से 12 टीएमसी में शामिल हो गए हैं। इसी के साथ मेघालय में अब टीएमसी प्रमुख विपक्षी पार्टी हो गई है। इससे पहले राज्य में कांग्रेस मुख्य विपक्षी पार्टी थी। इसी बीच कांग्रेस की तरफ से बयान सामने आया है, जिसमें कहा गया है कि 12 विधायकों के टीएमसी में जाने की जानकारी पार्टी को है। आज पार्टी के मेघालय प्रभारी मनीष चतरथ मेघालय जा सकते हैं। जल्द ही वो पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी को पूरी रिपोर्ट देंगे।
प्रदूषण के मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट ने सख्त रुख अपनाया। अदालत ने इस मामले में केंद्र और राज्य सरकार को मिलकर काम करने को कहा और निर्देश दिया कि दोनों मिलकर एक्शन प्लान बनाएँ, जिससे प्रदूषण की समस्या हमेशा के लिए खत्म हो सके। सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के दौरान सख्ती से बोला कि सरकारी अधिकारी कोई काम नहीं करना चाहते और प्रदूषण खत्म करने के लिए उन्हें बेहतर प्लान बनाना चाहिए। साथ ही अदालत ने दो टूक कहा कि सर्दियाँ आते ही प्रदूषण बढ़ने पर एक साइंटिफिक स्टडी होनी चाहिए ताकि आगे समस्या ना हो। इस मामले में अगली सुनवाई 29 नवंबर को होगी और उसी दिन केंद्र और राज्य सरकारें अपना प्लान बताएँगी।
और इंग्लैंड के दक्षिणी तट तक बचाव दल की टीम कुछ शरणार्थियों को एक नाव के ज़रिए लेकर वहाँ पहुँची और बताया गया कि ये लोग फ्रांस से छोटी छोटी नावों में सवार होकर जा रहे थे और इंग्लिश चैनल पार करने की कोशिश कर रहे थे, जिन्हें ऐसा करने से रोक लिया गया और उन्हें इंग्लैंड के दक्षिणी तट तक सुरक्षित लाया गया। इन लोगों में बच्चे भी शामिल रहे, जिन्हें बचाव दल के कर्मचारियों की मदद से नाव से उतार लिया गया और फिर वहाँ से उनके परिवारों के साथ भेज दिया गया। इससे पहले फ्रांस से ब्रिटेन जाने की कोशिश कर रहे इकतीस शरणार्थियों की इंग्लिश चैनल पर पार करते वक्त नाव डूबने से मौत भी हो गई। इस घटना पर ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने दुख जताया।
इराक के सुलेमानिया में प्रदर्शनकारी छात्रों और पुलिस के बीच हिंसक झड़प हो गई। ये छात्र सरकार की तरफ से मिलने वाली आर्थिक मदद बहाल करने की मांग के साथ सड़क पर उतरे थे, लेकिन उनके प्रदर्शन में हिंसा शुरू हो गई। रोके जाने पर छात्र इतना भड़क गए कि उन्होंने पुलिस वालों पर ही हमला बोल दिया। सामने आई तस्वीर में कुछ छात्र एक पुलिस वाले को पीटते दिखे। वो किसी तरह उनके चंगुल से निकलने में कामयाब रहा। छात्रों के तेवर देख पुलिस वालों ने भी पीछे हटने में ही भलाई समझी। प्रदर्शनकारियों ने जमकर हंगामा किया, जिसमें छात्राएँ भी पीछे नहीं रहीं। इससे पहले इन छात्रों ने अपनी यूनिवर्सिटी तक एक मार्च निकाला और सरकार की तरफ से मिलने वाली स्कॉलरशिप फिर से शुरू करने की अपील की।
ئەوەی کە پارە سەرفەکەین هیچ داهاتێکمان نییە باوک و دایک و کەسوکاری ئێمە.
आईएसआईएस से लड़ाई शुरू होने के बाद से ही इराक के इस इलाके की सरकार ने छात्रों को मिलने वाली आर्थिक मदद बंद कर दी थी, लेकिन हालात सुधरने के बाद छात्रों ने इसे दोबारा बहाल करने की मांग तेज कर दी।
और राजस्थान की बूंदी से चौंकाने वाली कुछ तस्वीरें सामने आई। वहाँ पर एक पिता पर होमवर्क नहीं करने पर अपने आठ साल के बेटे को उल्टा लटकाने का आरोप लगा। यह घटना दो दिन पहले की बताई गई, जिसका वीडियो उस बच्चे की मां ने रिकॉर्ड कर लिया और अपने पति को ऐसा महसूस कराने की कोशिश की कि जैसे वो उसका साथ दे रही हो। और यही वजह रही कि उसने पति को अपने बच्चे को उल्टा लटकाने की सजा देने दी, लेकिन इस घटना की तस्वीरें उस महिला ने अपने फोन में रिकॉर्ड कर ली। जो वीडियो सामने आया उसमें साफ दिखा कि आरोपी पिता ने अपने बेटे के पहले दोनों हाथों और पैरों को रस्सी से बाँध दिया और फिर उसे रस्सी की मदद से उल्टा लटकाने लगा। वो बच्चा उसके साथ ऐसा ना करने की लगातार गुहार लगाता रहा, लेकिन उसके पिता पर कोई असर पड़ता हुआ नहीं दिखा। उस बच्चे की मां भी अपने पति का साथ देने की एक्टिंग करती रही। जब इतने से भी आरोपी पिता का मन नहीं भरा तो उसने बच्चे को मारने के लिए डंडा उठा लिया। वो तो उसकी मां ने ऐसा करने से रोक लिया।
रुक जा, रुक जा।
बताया गया कि बाद में वो महिला बेटे को लेकर अपने भाई के पास चली गई।
सड़कों की तुलना कैटरीना के गाल से करने पर विवाद हो गया। राजस्थान सरकार में राज्य मंत्री राजेंद्र गुढ़ा के एक बयान पर सियासी घमासान छिड़ गया। एक कार्यक्रम में उन्होंने राजस्थान की सड़कों की तुलना कैटरीना कैफ के गालों से कर दी।
लेकिन उनके इस बयान पर हंगामा शुरू हो गया। बीजेपी ने तो उनको बर्खास्त करने की मांग शुरू कर दी।
सही मायनों में आधी आबादी की बात प्रियंका वाड्रा करती हैं तो तुरंत इस मंत्री को बर्खास्त करना चाहिए।
कांग्रेस ने भी उनके इस बयान को गलत बताया और उन्हें मर्यादा में रहने की नसीहत दे दी।
उनका ये बयान बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। नेताओं को अपनी मर्यादा कभी नहीं भूलनी चाहिए।
अक्षय कुमार, सारा अली खान और धनुष की फ़िल्म अतरंगी रे का ट्रेलर जारी कर दिया गया।
इतने बड़े भारत में ढूंढ के यही सामान मिला तुम्हें?
राजस्थान के जोधपुर में बारहवीं के एक छात्र पर स्कूल में एक छात्रा के ऊपर जानलेवा हमला करने का आरोप लगा। इसके बाद घायल लड़की ने बताया कि आरोपी ने दोस्ती न करने पर यह हमला किया।
जैसे ही हम गए वहाँ देखे बच्ची बाहर आई तो बच्ची के गले पे लगा हुआ था।
दक्षिण कोरिया में 24 घंटों में कोरोना के 4116 नए मामले सामने आए। वहाँ यह पहली बार हुआ जब एक साथ 4000 से ज़्यादा मरीजों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई।
और बिहार के सासाराम से हैरान करने वाली कुछ तस्वीरें सामने आई। वहाँ पर डीएसपी कार्यालय के पास एक महिला ने पुलिस की गाड़ी को रोककर जमकर हंगामा किया। बताया गया कि उस महिला की शादी 2018 में हुई थी। उसने अपने ससुराल वालों पर दहेज प्रताड़ना का आरोप लगाया था और उनके खिलाफ केस कर दिया था। इस मामले में उन लोगों को कोर्ट से जमानत मिल गई, जिसके बाद कागजी प्रक्रिया को पूरा करने के लिए पुलिस उन्हें अपनी गाड़ी से ले जा रही थी। तभी बीच रास्ते में अमृता कुमारी नाम की इस महिला ने पुलिस की गाड़ी को रोक दिया और वहाँ खूब बवाल हुआ। वो वहीं सड़क पर लेट गई, जिसे संभाल पाना पुलिस वालों के लिए मुश्किल हो गया। वो महिला यही नहीं रुकी, उसने पुलिस वालों के साथ धक्का मुक्की भी की। शोरगुल सुनकर वहाँ लोगों का जमावड़ा लग गया। बताया गया कि करीब एक घंटे तक उस महिला का हंगामा चलता रहा, जिसे बाद में जबरन पुलिस वालों को वहाँ से हटाना पड़ा।
उत्तर प्रदेश के कानपुर में समाजवादी पार्टी के एक कार्यकर्ता की पुलिस से हुई बहस का वीडियो वायरल होते ही सियासी पारा चढ़ गया। यह वीडियो एक दिन पहले का बताया जा रहा है। एक दिन पहले योगी आदित्यनाथ भी कानपुर में ही थे। और कहा जा रहा है कि वायरल वीडियो में पुलिस से बहस करता दिखा समाजवादी पार्टी का कार्यकर्ता उसी दौरान हिरासत में लिया गया था। इस वीडियो में दिखा कि समाजवादी पार्टी का कार्यकर्ता दरोगा पर इस कदर भड़का कि उसने तैश में आकर उसका बिल्ला नोचने की धमकी दे डाली। ये वीडियो वायरल होते ही बीजेपी ने समाजवादी पार्टी पर हमला कर दिया और उसके कार्यकर्ताओं पर गुंडागर्दी करने का आरोप लगा दिया।
नारा उत्तर प्रदेश में चलता था जब समाजवादी पार्टी सरकार में थी कि जिस गाड़ी पर सपा का झंडा समझो उसमें बैठा गुंडा। ये लाल टोपी अराजकता का प्रतीक है।
पुलिस ने समाजवादी पार्टी के जिस कार्यकर्ता को हिरासत में लिया था, वो कानपुर बुंदेलखंड क्षेत्रीय कार्यालय के शुभारंभ के मौके पर विरोध करने पहुँचा था।
त्रिपुरा के निकाय चुनाव में हिंसा के मामले पर सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई होगी। टीएमसी ने बीजेपी कार्यकर्ताओं पर हिंसा करने और पुलिस पर दंगाइयों की मदद करने का आरोप लगाया है। हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने अंबाला में बन रहे कैंसर अस्पताल का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने इलाज में इस्तेमाल होने वाले उपकरणों की जानकारी ली, साथ ही उन्होंने डॉक्टरों की पूरी मदद का भरोसा भी दिया।
इसमें वर्ल्ड क्लास
इक्विपमेंट और फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाए।
गोवा से ट्रेन के ज़रिए अपने गाँव झारखंड के पाकुड़ लौट रहे एक मजदूर की मौत हो गई, जिसके बाद रेलवे प्रशासन ने गुंटूर स्टेशन पर शव को उतार दिया। परिवार वालों ने रेलवे से मदद की गुहार लगाई, लेकिन मदद नहीं मिली। बाद में इसकी जानकारी झारखंड के मुख्यमंत्री को मिली। उन्होंने बिना देर किए जिला प्रशासन को मदद पहुँचाने का निर्देश दिया, जिसके बाद मजदूर का शव उसके गाँव पहुँचा। ममता बनर्जी ने प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार बनने पर दो टूक बयान दिया और अधिकारों की बात करते हुए इस ओर इशारा किया कि वो पीएम पद की उम्मीदवार बन सकती हैं।
इतना दूर का बात अभी से क्यों हो रहा है? लेकिन हमारा भी अधिकार है।
ममता के इस बयान पर कांग्रेस ने भी जवाब दिया और पार्टी ने राहुल गांधी को प्रधानमंत्री पद का दावेदार बताया।
राहुल गांधी ही हमारे स्वाभाविक प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार हैं, दावेदार हैं। वैसे 2024 में अभी समय है, अभी जल्दी क्या है।
कुछ घंटों के बाद नौसेना को एक बेहद और खतर, एक बेहद खतरनाक आईएनएस वेला सबमरीन मिल जाएगी। पूरी तरह से भारत में बनी एक ऐसी सबमरीन है जिसके आने की खबर से ही चीन और पाकिस्तान के होश उड़े हुए हैं। नौसेना के बेड़े में शामिल होने से पहले News18 की टीम इस पनडुब्बी पर पहुँची, जो नौसेना के ऑपरेशन 75 का हिस्सा है। पूरी तरह से देश में बनी ये सबमरीन नौसेना के लिए एक अचूक हथियार साबित हो सकती है।
भारतीय नौसेना लगातार अपने अदृश्य हथियार को बढ़ा रही है, तो ये चिंता की बात है पाकिस्तान और चाइना के लिए।
लंबे वक्त से नौसेना के जवान और अफसर इस सबमरीन के ट्रायल से जुड़े हुए थे, जिनका दावा है कि सबमरीन बेजोड़ है।
बहुत ही सारे एडवांस वेपन्स और सेंसर्स इसमें फिटेड है, तो इसके ट्रायल्स के दौरान और हमें ये पता चला कि उसकी परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी है।
इससे पहले भारत में बनी सबमरीन के कई पुर्जे विदेशी तकनीक पर आधारित थे, लेकिन आईएनएस वेला के छोटे छोटे कलपुर्जे भी स्वदेशी हैं।
काफ़ी सारी चीज़ें इस बार इस सबमरीन में इंडियनाइज हो चुकी हैं, जैसे मैंने आपको बताया बैटरीज, कम्युनिकेशन सिस्टम और भी काफ़ी छोटे छोटे इक्विपमेंट्स हैं।
नौसेना को इस तरह की छह सबमरीन मिलनी थी, जिनमें आईएनएस वेला के बाद दो सबमरीन और दी जानी है, जिसके बाद ऑपरेशन 75 पूरा हो जाएगा। लेकिन आईएनएस वेला अब तक की सबसे खतरनाक सबमरीन मानी जा रही है, जो 75 मीटर लंबी है और इसका वजन डेढ़ हजार टन से भी ज्यादा है। एक बार पानी उतर, पानी में उतरने के बाद यह सबमरीन 55 दिन तक समंदर में रह सकती है और बिना रुके 1000 किलोमीटर से ज्यादा की दूरी तय कर सकती है। पानी के नीचे रहते हुए इसकी रफ्तार सैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा से ज्यादा रह सकती है। दुश्मन के लिए यह सबमरीन सबसे खतरनाक इसलिए है क्योंकि यह दुश्मन के जहाज या सबमरीन को टॉर्पीडो ही नहीं बल्कि मिसाइल से भी निशाना बना सकती है। मिसाइल भी ऐसी जो केवल पानी के अंदर ही नहीं बल्कि हवा में उड़ रहे दुश्मन के किसी जेट को भी ढेर कर सकती है। सबसे आधुनिक है आईएनएस वेला पर लगा सोनार सिस्टम, जो दुश्मन की किसी भी हलचल की जानकारी काफी पहले नौसेना को दे देगा। इतना ही नहीं, समंदर के अंदर लैंडमाइन का जाल बिछाने में भी आईएनएस वेला को बेजोड़ बताया जा रहा है।
पश्चिम बंगाल के जलपाईगुड़ी से चौंकाने वाली कुछ तस्वीरें सामने आई। वहाँ पर 17 साल के एक लड़के की भालू के हमले से मौत हो गई, जिससे गुस्साए लोगों पर उस भालू को भी मार गिराने का आरोप लगा और बताया गया कि वो लड़का चाय के बाग में भालू की फ़ोटो खींचने गया था।
जहाँ भालू के हमले में उसकी जान चली गई, जिसके बाद वहाँ पहुँची वन विभाग की टीम ने भालू को पकड़ने के लिए फायरिंग भी की, जिसकी आवाज पूरे इलाके में गूंज उठी। जैसे ही इस हमले का पता वहाँ के लोगों को चला, वो इकट्ठा हो गए। खबर है कि उन्होंने उस भालू की पीट पीट कर जान ले ली। बताया गया कि बेरहमी से उस भालू ने उस लड़के को मारा, जिसके शव को बाद में एंबुलेंस के जरिए अस्पताल ले जाया गया।
जिसको मार दिया उसका पूरा माथा खा दिया, अच्छा। उसका शरीर का मांसू खा दिया। अच्छा। तब वहाँ का जनता पूरा गुस्सा होकर आक्रोश में आके उसको मार दिया।
भालू की साँसें थमने के बाद उसके शव को भी वन विभाग के कर्मचारी अपनी गाड़ी के जरिए वहाँ से ले गए।
जर्मनी के फ्रैंकफर्ट से रोंगटे खड़े कर देने वाला वीडियो सामने आया, जिसमें फ्रांस के स्पाइडरमैन के नाम से मशहूर एक स्टंटमैन ने अपने साथी के साथ करीब 500 फीट ऊँची बिल्डिंग पर चढ़ाई कर डाली। बताया गया कि उन्होंने क्लाइमेट चेंज जैसे गंभीर मुद्दे पर लोगों को जागरूक करने के लिए यह कदम उठाया और अपने साथी स्टंटमैन के साथ एक बहुमंजिला इमारत पर चढ़ाई शुरू कर दी। उनके इस स्टंट का वीडियो भी सामने आया, जिसमें वो बिना किसी सहारे हाथों से ही उस इमारत पर चढ़ते नजर आए। इस खतरनाक करतब को करने के लिए दोनों ने किसी चीज की भी मदद नहीं ली। सुरक्षा के लिए उन्होंने खुद को रस्सी से भी नहीं बांधा। दोनों बेखौफ बिना रुके लगातार ऊपर की तरफ चढ़ते रहे। उन्हें इमारत पर चढ़ता देख नीचे खड़े लोग भी हैरान रह गए। कुछ तो इस कारनामे को अपने फोन में रिकॉर्ड करने लगे। किसी तरह की इमरजेंसी से निपटने के लिए नीचे दमकल की गाड़ियाँ भी तैनात नजर आईं। आखिरकार दोनों कुछ मिनटों में ही 500 फीट ऊँची उस इमारत पर चढ़ गए।
और जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में सुरक्षा बल को बड़ी कामयाबी मिली है। वहाँ के रामबाग में सुरक्षा बल मुठभेड़ में तीन आतंकियों को मार गिराया। मारे गए आतंकियों में दो आतंकी टीआरएफ के कमांडर बताए जा रहे हैं। दोनों के नाम मेहरान और बासित थे। बताया गया कि सुरक्षा बल को रामबाग इलाके में आतंकियों के होने की खबर मिली, जिसके बाद घेराबंदी की गई। घिरे हुए आतंकियों से मुठभेड़ शुरू हुई, जिसके बाद सुरक्षा बल ने तीन आतंकियों को मार गिराया।
वक्त मैं रामबाग में उसी स्पॉट पे हूँ जहाँ ये एनकाउंटर हुआ। पुलिस ने दावा किया कि तीन मिलिटेंट मारे गए इस एनकाउंटर में। बताया जा रहा है कि वो गाड़ी में थे और पुलिस को पता चला था कि मिलिटेंट इस गाड़ी में है। गाड़ी को रोका गया और उसके बाद जो है शूट आउट हुआ, जिसमें तीन मिलिटेंट मारे जाने का पुलिस ने दावा किया है। और पुलिस का ये भी कहना है कि एक टीआरएफ का कमांडर भी उसमें शामिल है। और ये जो एनकाउंटर हुआ उसके बाद यहाँ पे लोग जमा हुए, कुछ यहाँ पे नौजवान भी निकले और उन्होंने काफ़ी पथराव किया सुरक्षा बलों पर, सीआरपीएफ की गाड़ियों पर और पुलिस की गाड़ियों पर। हालाँकि इस वक्त यहाँ पे हालात काबू में हैं, लेकिन यहाँ पे जो एनकाउंटर हुआ उसमें तीन मिलिटेंट मारे जाने का पुलिस ने दावा किया है।
नशे का सामान सप्लाई करने का आरोप लगने के बाद ई कॉमर्स कंपनी अमेजॉन पर कार्रवाई की मांग तेज हो गई। एक दिन पहले ही मध्य प्रदेश के भिंड में गांजे की ऑनलाइन शॉपिंग के मामले में अमेजॉन के डायरेक्टरों के खिलाफ केस दर्ज किया गया था, जिसके अगले ही दिन भारत में कारोबारियों के संगठन सीएआईटी ने दिल्ली में प्रदर्शन किया। वो अमेजॉन के खिलाफ पोस्टर लेकर सड़कों पर उतरे और नारे लगाने लगे।
इन व्यापारियों ने मांग की कि नशे का सामान सप्लाई करने का आरोप लगने के बाद अमेजॉन पर सख्त कानूनी कार्रवाई हो।
इस तरह की किसी भी एक्टिविटी ना हो ई कॉमर्स में और अमेजॉन पे उसको स्टॉप किया जाए और अमेजॉन के खिलाफ केस किया जाए।
कुछ दिन पहले ही सीएआईटी ने आरोप लगाया था कि 2019 में हुए पुलवामा हमले में जो विस्फोटक इस्तेमाल किए गए थे, उन्हें बनाने का केमिकल अमेजॉन से मंगाया गया था।
कांग्रेस ने पंजाब के पूर्व सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह की पत्नी को कारण बताओ नोटिस भेजा। कांग्रेस ने पंजाब के पूर्व सीएम कैप्टन अमरिंदर सिंह की पत्नी और पटियाला से सांसद परनीत कौर को कारण बताओ नोटिस भेजा। पंजाब कांग्रेस प्रभारी हरीश चौधरी की ओर से जारी नोटिस में पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल होने के आरोपों पर उनसे सफ़ाई देने की मांग की गई। मुंबई के पूर्व एसीपी शमशेर पठान ने परमबीर सिंह पर आतंकी कसाब के पास से मिला फ़ोन लेने का आरोप लगाया। शमशेर पठान ने दावा किया कि 26 ग्यारह हमले के समय ज़िंदा पकड़ा गया आतंकी कसाब के पास से एक फ़ोन मिला था, जिसे परमबीर सिंह ने पुलिस से ले लिया था और उसे किसी भी जाँच एजेंसी को नहीं सौंपा था। यूपी के शाहजहांपुर में फास्ट ट्रैक कोर्ट ने बच्चे की हत्या के आरोप में दो लोगों को फांसी की सजा सुनाई। साथ ही दोनों पर एक एक लाख का जुर्माना भी लगाया गया। करीब छह साल पहले दोनों ने नौ साल के एक बच्चे की गोली मारकर हत्या कर दी थी।
दो लोगों को फांसी हुई। मृत्यु दंड की सजा से दंडित किया गया दो लोगों को।
मुंबई में कई रेलवे स्टेशनों पर प्लेटफॉर्म टिकट का दाम पचास रुपए से घटाकर दस रुपए कर दिया गया। जिन रेलवे स्टेशनों पर प्लेटफॉर्म टिकट के दामों में कटौती की गई, उनमें छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस, दादर, लोकमान्य तिलक टर्मिनस, ठाणे, कल्याण और पनवेल शामिल हैं। हरियाणा के टोहाना में तीन महिलाएँ गहने की दुकान से अस्सी हज़ार रुपए के जेवर चोरी कर फरार हो गईं। दुकानदार की शिकायत पर पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और सीसीटीवी फुटेज के आधार पर महिलाओं की तलाश में जुट गई है।
पुलिस वाला आया भी था वो देख इधर राजनगर वगैरह में इधर देख के भी आए हैं।
छत्तीसगढ़ के सुकमा में गांजा तस्करी के आरोप में पुलिस ने तीन लोगों को गिरफ़्तार कर लिया। पुलिस ने आरोपियों के पास से 100 किलो से ज़्यादा गांजा बरामद करने का दावा किया।
मैं हूँ किशोर रजवानी, आज की ताजा खबर जारी है।